अलग अलग देशों की अपनी अलग अलग मान्यताएँ, परंपराएँ और प्रथाएँ होती हैं। उनका रहन सहन और जीवन जीने का तरीका भी बाकी देशों से काफ़ी अलग होता है। कई देशों में तो अंतिम संस्कार के भी अलग अलग नियम होते हैं। आमतौर पर जब भी किसी व्यक्ति की मौत होती है तो या तो उसे अग्नि के हवाले किया जाता है या फिर उसे दफना दिया जाता है। लेकिन एक देश ऐसा भी है जहाँ के पहाड़ी इलाके में रहने वाले लोग मरने वाले लोगों का अंतिम संस्कार ही नहीं करते हैं। तो आइए जानते हैं इस देश के बारे में। इंडोनेशिया के toraja जनजाति के लोगों में एक ऐसी प्रथा है जिसके बारे में आप जानकर हैरान हो जाएँगे। यहाँ के लोग एक ऐसी प्रथा का पालन करते हैं जो शायद कभी आपने इमेजिन भी नहीं किया होगा। यहाँ के लोग हर तीन साल में एक बार अपने मरे हुए फैमिली मेंबर्स को उनके ताबूतों से बाहर निकालते हैं, उन्हें साफ करते हैं और उन्हें नए कपड़े पहनाते हैं। ऐसा करके वो अपने मरे हुए परिजनों की जिंदगी को याद करते हैं। इस त्योहार को मानने कहा जाता है। हर साल अगस्त में मानने को सेलिब्रेट किया जाता है। toraja के लोगों के लिए ये एक बेहद ही खास उत्सव है जिसमें वो अपने मरे हुए करीबियों को अपने पास ही पाते हैं। साउथ सुलावेसी के इंडोनेशियाई द्वीप पर toraja के लोग लाशों को परिवार का जरूरी हिस्सा मानते हैं और जो त्योहार ये लोग सेलिब्रेट करते हैं उस त्योहार का नाम है मानने, जिसका मतलब होता है लाशों को साफ करने का समारोह। इस द्वीप के लोगों का मानना है कि death के बाद उनके करीबी लोगों की आत्माएँ पास रहती हैं और उन्हें देखभाल की जरूरत होती है, इसलिए वो उन्हें खाना, पानी और यहाँ तक कि सिगरेट तक भी देते हैं। अब आपके दिमाग में ये क्वेश्चन भी जरूर आ रहा होगा कि dead bodies वक्त के साथ सड़ने और गलने लगती है, तो इसे सड़ने और गलने से कैसे बचाया जाता होगा। तो मैं आपको बता दूं, dead bodies को सड़ने से बचाने के लिए यहाँ के लोग उनकी स्किन पर फॉर्मेलिन नाम का केमिकल इंजेक्ट करते हैं, जिससे उनकी बॉडी सड़ती नहीं है। और जहाँ तक सवाल dead body से बदबू आने का है तो इसका भी जुगाड़ उन्होंने ढूंढ रखा है। बदबू ना आए इसके लिए यहाँ के लोग dead body के शरीर के पास सूखे पौधे रखते हैं। वैसे इन dead bodies पर खास तरह की पत्तियां और दवाइयां भी रगड़ी जाती हैं। यहाँ के लोग dead bodies को कपड़ों की परतों में लपेट देते हैं, इससे dead bodies तेजी से खराब नहीं होती है। toraja जनजाति में जब भी कोई मरता है तो उसके परिवार और रिश्तेदार उनकी dead body को ऐसे ही प्रिजर्व करके ममी बना देते हैं, जिससे dead body में जल्दी सड़न पैदा नहीं होती और फिर उन्हें तीन साल बाद ताबूत से निकाला जाता है। toraja जनजाति के लोगों का ये मानना है कि मौत जीवन का अंत नहीं है, बल्कि वो इसे आध्यात्मिक जीवन की शुरुआत मानते हैं। ताबूतों को खोलने के बाद वो लोग dead bodies को साफ करते हैं और फिर उन्हें नए कपड़े पहनाते हैं। जिंदा रहते हुए जो उनके पर्सनल सामान होते हैं जैसे ज्वेलरी, चश्मा, घड़ी, टोपी वगैरह पहनाया जाता है। उसके बाद dead bodies को सामने रखकर नाच गाना होता है।
Ma'nene Festival को सेलिब्रेट करने के लिए लोग पकवान वगैरह बनाते हैं और उसे प्रसाद के तौर पर बांटते हैं। ये लोग लाशों को ना तो दफनाते हैं और ना ही जलाते हैं। इसके बजाय ये उन्हें गांव के पास मौजूद एक पहाड़ी के चट्टानों को काट कर ताबूत के अंदर रख देते हैं। फिर वो ताबूत उस मकबरे के अंदर ही रहता है। साथ में एक लकड़ी का पुतला भी रखते हैं जिसे ताऊ ताऊ कहते हैं। ये पुतला dead body की रक्षा करता है, क्योंकि माना ये जाता है कि dead body मरी नहीं है बल्कि बीमार है और सो रही है। अगर कोई बच्चा मर जाए तो उसे पेड़ों के खोखले हिस्से में रखा जाता है। इस त्योहार की शुरुआत घर में किसी की मौत के साथ ही हो जाती है। किसी भी फैमिली मेंबर की death हो जाने पर उसे एक ही दिन में दफनाया नहीं जाता है, बल्कि कई दिनों तक उत्सव मनाया जाता है। ये सब उनकी खुशी के लिए किया जाता है जो लोग मर गए हैं, जिसमें उन्हें अगली यात्रा के लिए तैयार किया जाता है, जिसे पूया कहा जाता है। dead bodies को दफनाने का प्रोसेस भैंस और बैल की बलि से शुरू होता है। toraja के जो लोग मरे हैं उनके घर को सजाने के लिए भैंस और बैल के सींगों का यूज होता है। मान्यता ये है कि जिस घर में जितने ज्यादा सींग लगे होंगे अगली यात्रा में उसे उतना ही सम्मान मिलेगा। toraja के लोगों के लिए dead bodies को दफनाना बहुत जरूरी अवसरों में से एक है। इतना ही नहीं, यहाँ के लोग पूरी जिंदगी पैसे इसलिए बचाते हैं जिससे वो सारा पैसा अपने अंतिम संस्कार पर खर्च कर सके, क्योंकि अंतिम संस्कार बहुत खर्चीला होता है। कई पशुओं की बलि देकर पूरे समाज को खिलाना पिलाना होता है। toraja में अंतिम संस्कार को रंबू सोलो नाम से जाना जाता है। कई बार तो लोग अंतिम संस्कार तब तक नहीं कराते जब तक उनके पास अंतिम संस्कार करने के लिए अच्छे पैसे ना हो। पैसे ना होने की वजह से मरने के बाद dead body को एक अलग कमरे में रख दिया जाता है और फिर उस dead body को ऐसा ट्रीट किया जाता है जैसे वो इंसान मरा नहीं है बल्कि बस बीमार है। ये लोग उस dead body को ताबूत में रखकर घर के अंदर रखते हैं। फिर रोजाना उनके कपड़े बदले जाते हैं और उन्हें डेली खाना पानी दिया जाता है। उनसे डेली की बातें भी की जाती है। घर पर अगर कोई आए तो पहले उनसे मिलवाया जाता है और आपसी बातचीत में भी उनके लिए ऐसे शब्दों का यूज करते हैं जैसे कि वो जिंदा है। वो एक मरे हुए इंसान को मरा हुआ ना मानकर बीमार मानते हैं और एक सोया हुआ इंसान मानते हैं। जब पैसा इकट्ठा हो जाता है तो वो उनका अंतिम संस्कार अपनी परंपरा के मुताबिक करते हैं। ऐसा नहीं है कि toraja जनजाति के लोग अपनों को दफनाकर अंतिम संस्कार करके उनको भूल जाते हैं। वो लोग मानने नाम के अनुष्ठान के लिए हर तीन साल में dead body को बाहर निकालते हैं। फिर इन्हें ताबूतों से निकालकर वहां ले जाया जाता है जहां इनकी death हुई थी। फिर उस इंसान को गांव ले जाया जाता है।
गांव तक लाने के समय सीधी रेखा में चला जाता है। इसमें मुड़ना और घूमना बिल्कुल मना होता है। फिर उन dead bodies को साफ करने के बाद उन्हें नहलाया जाता है, फिर उन्हें साफ कपड़े पहनाए जाते हैं और कुछ देर के लिए धूप में सूखने के लिए रखा जाता है। ये सब करके सभी रिश्तेदारों और जानने वालों को बुलाया जाता है और दावत रखी जाती है। जो युवा लोग होते हैं वो अपने पूर्वजों से मिलते हैं और उनकी dead body के साथ फैमिली फोटो क्लिक की जाती है। छोटे बच्चों को भी इस रीति रिवाज के बारे में समझाया जाता है, फिर उन्हें कुछ अजीब नहीं लगता। जब Ma'nene का अनुष्ठान पूरा हो जाता है तो dead body को वापस ताबूत में रख दिया जाता है। अनुष्ठान की ये प्रथा सदियों से चली आ रही है। toraja में जो लोग अमीर होते हैं वो लोग अपने रिश्तेदारों का लकड़ी का पुतला बनवा कर भी रखते हैं। पहले ये पुतले इसलिए बनवाए जाते थे क्योंकि उस टाइम पर कैमरा वगैरह नहीं होता था। ये पुतले काफी महंगे बनते थे। अगर आप अमीर हैं तो ये सभी रीति रिवाज आप आराम से कर लेंगे, लेकिन मोस्टली यहाँ के लोग किसान हैं, इसलिए अंतिम संस्कार का खर्चा इन्हें काफ़ी महंगा पड़ता है। कुछ लोग तो सालों साल तक भी dead body के साथ ही रहते हैं क्योंकि उनके पास अंतिम संस्कार के लिए पैसे जमा नहीं हो पाते हैं। अब आपके दिमाग में ये सवाल भी ज़रूर आ रहा होगा कि ये लोग Ma'nene Festival को क्यों सेलिब्रेट करते हैं, क्योंकि हर फेस्टिवल हर प्रथा के पीछे कोई ना कोई कारण ज़रूर होता है। तो मैं आपको ये बता दूं, Ma'nene Festival की शुरुआत आज से लगभग सौ साल पुरानी मानी जाती है। इसके पीछे बरप्पू गांव की एक कहानी है। बताया जाता है कि सौ साल पहले torajan जनजाति का एक शिकारी शिकार के लिए जंगल गया था। पोंग रूमासेक नाम के इस शिकारी को जंगल के काफी अंदर एक लाश दिखी। रूमासेक उस सड़ती गलती लाश को देखकर वहीं रुक गया। फिर उसने अपने कपड़े लाश को पहनाए और उसका अंतिम संस्कार किया और इसके बाद से ही रूमासेक की जिंदगी में काफी अच्छे बदलाव आए और उस शिकारी को जीवन भर भाग्यशाली और धनवान रहने का आशीर्वाद मिला। इसी के बाद से इस जनजाति में अपने पूर्वजों को सजाने की प्रथा चलने लगी। toraja जनजाति के लोग ये मानते हैं कि अगर वो अपने पूर्वजों का ख्याल रखेंगे और उनकी देखभाल करेंगे तो उन्हें भी आशीर्वाद मिलेगा। वैसे मैं आपको ये बता दूं कि toraja जनजाति की ये परंपरा टूरिस्ट को काफी अट्रैक्ट करती है। दुनिया भर से लोग यहाँ इस फेस्टिवल को देखने आते हैं। इस त्योहार को सेलिब्रेट करते समय वहाँ के लोग लोकगीत भी गाते हैं। कई विदेशी लोग इस त्योहार को अजीब और डरावना मानते हैं, लेकिन toraja जनजाति के लोगों के लिए ये परंपरा अपनों से जुड़े रहने का जरिया है। क्या आप भी कभी इंडोनेशिया जाना चाहेंगे ये फेस्टिवल देखने के लिए? आपका इस परंपरा को लेकर क्या कहना है कमेंट्स में जरूर बताइएगा। Thank you so much for watching this video.